सुगंधित वातावरण हम सभी को अच्छा लगता है और इसलिए इत्र का प्रयोग अक्सर किया जाता है। एस्टर ऐसे रासायनिक पदार्थ हैं जिनकी फलों जैसी गंध होती है और इनका उपयोग इत्र बनाने एवं खाद्य पदार्थों का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। क्या हम भी एक सुगंधित एस्टर प्रयोगशाला में बना सकते हैं? आज हम ऐल्कोहॉल की कार्बोक्सिलिक अम्ल के साथ एस्टरीकरण अभिक्रिया का अध्ययन करेंगे। सामान्यतः एस्टर कार्बोक्सिलिक अम्ल एवं ऐल्कोहॉल की अभिक्रिया से बनते हैं। एस्टर बनाने के लिए हम ऐल्कोहॉल और कार्बोक्सिलिक अम्ल में थोड़ा सा सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाकर गर्म करते हैं, जिससे हमें एस्टर और जल प्राप्त होता है। जैसे कि जब इथेनॉल की इथेनोइक अम्ल के साथ अभिक्रिया होती है तो इथाइल इथेनोएट नामक एस्टर बनता है। इस प्रयोग के लिए आवश्यक सामग्री है इथेनोइक अम्ल, इथेनॉल, ड्रॉपर, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, कॉर्क, बीकर, क्वथन नली, आसुत जल, ट्राइपॉड स्टैंड, बर्नर और तार की जाली। अब हम एक परख नली में एक एम एल इथेनॉल लेंगे। और लगभग समान मात्रा में एथेनोइक अम्ल डालेंगे। अब हम इस मिश्रण को सूंघ कर देखते हैं। इसमें हमें फलों की गंध नहीं आ रही है। अब हम इस मिश्रण में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की दो तीन बूंदें सावधानी पूर्वक डालेंगे। और क्वथन नली को कॉर्क से ढीला बंद कर देंगे।
सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल निर्जलीकारक है और त्वचा पर गिरने से वह त्वचा जला सकता है, अतः इसका प्रयोग सावधानी से करें। इथेनॉल वाष्पशील और दहनशील है, अतः इस मिश्रण को सीधी ज्वाला द्वारा गर्म नहीं करना चाहिए। इसलिए हम जल ऊष्मक का प्रयोग कर इस मिश्रण को गर्म करेंगे। इसके लिए हमने एक 250 ml beaker में 150 ml जल लेंगे। उसे लगभग 60 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करेंगे। अब अभिक्रिया मिश्रण वाली क्वथन नली को लगभग 10 मिनट तक हम गर्म करेंगे। थोड़ी-थोड़ी देर के बाद अभिक्रिया मिश्रण को हिलाएंगे। अब 10 मिनट हो चुके हैं, अभिक्रिया मिश्रण को सूंघ कर देखते हैं। इसके लिए एस्टर की वाष्प को अपने हाथ से नाक की ओर ले जाएंगे। किसी भी रासायनिक द्रव को सीधा नहीं सूंघना चाहिए क्योंकि यह हानिकारक हो सकता है। इसमें से फलों की रुचिकर खुशबू आ रही है। यह एस्टर के बनने का प्रमाण है। जब कार्बोक्सिलिक अम्ल का OH समूह ऐल्कोहॉल के OR dash समूह द्वारा प्रतिस्थापित होता है तो एस्टर बनते हैं। इस अभिक्रिया में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल का उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। एस्टरीकरण की अभिक्रिया को हम इस प्रकार समझ सकते हैं। R C O O H जमा एच ओ आर डैश, जिससे प्राप्त होता है R C O O R dash, जो कि एक एस्टर है, जमा जल। इस प्रयोग द्वारा हमने देखा कि ऐल्कोहॉल और कार्बोक्सिलिक अम्ल सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के डालने पर एस्टरीकरण अभिक्रिया द्वारा एस्टर और जल बनाते हैं। विभिन्न तरह के ऐल्कोहॉल और कार्बोक्सिलिक अम्लों के प्रयोग कर भिन्न-भिन्न खुशबूदार एस्टर बनाए जा सकते हैं।